हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी gobi ka paratha एक ख़ास ट्रिक के साथ। अगर आप इस ट्रिक को फॉलो करेंगे तो आपके पराठे ना कभी टूटेंगे और ना ही कभी फटेंगे। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो। पराठा बनाने के लिए हम सबसे पहले आटा गूंद लेंगे। अब मैंने एक बाउल में आटा लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसको गूंद लेंगे। आटे को हमें ना ज़्यादा टाइट गूंदना है और ना ही ज़्यादा पतला गूंदना है। नॉर्मल जैसे हम रोटी का आटा गूंदते हैं, वैसे ही हमें ये आटा गूंदना है। और देखिए, इस तरह से हमने आटा गूंद लिया है। और आटा गूंदने के बाद हम इसको आधा घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। इसलिए हमें इसको आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए रखना होगा। अब हम एक गोभी का फूल लेंगे। मीडियम साइज़ का मैंने गोभी का फूल लिया है। अब इसको हाथों से ही मोटा मोटा हम इसको तोड़ लेंगे। देखिए, इस तरह से हमें तोड़ना है। इसके बाद हमें गोभी को अच्छे से धोना है। गोभी को हम गर्म पानी से धोएँगे। जब भी आप कोई गोभी की recipe बनाएं उसे हमेशा गर्म पानी से धोना चाहिए, ताकि जो उसके अंदर के जो कीड़े और जो गंदगी है वो अच्छे से निकल जाए। और ये देखिए, हमारी गोभी अच्छे से धुल गई है और इसका पानी हमने निकाल लिया है। अब एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें हम ये जो गोभी हमने तोड़ के रखी है इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ेंगे और इसे एक मिक्सी जार में डाल देंगे। मिक्सी जार पूरा नहीं भरना है, गोभी से हमें आधा जार ही भरना है। अगर हम पूरा जार भरेंगे तो ये अच्छे से पिस नहीं पाएगा, इसलिए हमें आधे ही इसको भरना है। और देखिए, इस तरह से हमें आधा मिक्सी जार भर लिया है। अब इसको हम ग्राइंड करेंगे। हमें लगातार मिक्सी नहीं चलानी है। एक सेकंड के लिए हमें मिक्सी ऑन करनी है, फिर ऑफ़ कर देनी है, फिर ऑन करनी है, फिर ऑफ़ कर देनी है। इस तरह से हमें तीन से चार बार करना है और ये हमारी जो गोभी है ये इस तरह से पिस जाएगी। हमें बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, इसको थोड़ा दरदरा हमें पीसना है। ये देखिए, अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और ऐसे ही जो बाकी की गोभी है उसको भी हम ऐसे ही ग्राइंड कर लेंगे। हम इसे, हमें थोड़ा मोटा मोटा पीसना है। और ये देखिए, हमारी और बाकी की गोभी भी अच्छे से पिस गई है। और ये देखिए, हमने सारी गोभी अच्छे से पीस ली है। अब हम एक साफ़ कपड़ा लेंगे। आप कोई चुन्नी भी ले सकते हैं जो भी आपके घर में हो। अब इस कपड़े में जो हमने पिसी हुई गोभी है वो डाल देंगे। अब इस कपड़े को हमें चारों तरफ से पकड़ना है और एक कपड़े की पोटली जैसे हम इसको बना देंगे। देखिए, इस तरह से हमें इसको बनाना है और इसको अच्छे से हम प्रेस करेंगे और गोभी के अंदर जो भी पानी है वो सब निकल जाएगा। और हमें अच्छे से इसको प्रेस करना है, दबा दबा के इसको हमें अच्छे से इसका सारा पानी निकालना है, ताकि जो जितना भी पानी अच्छे से निकल जाए और ये हमारी जो गोभी है अच्छे से ड्राई हो जाए।
और देखिए पानी हमने निकाल लिया है। अब इसे खोल के देखते हैं। और ये देखिए ये एकदम ड्राई हो गई है, इसके अंदर कोई मॉइस्चर भी नहीं है। ये देखिए अब इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। और ये गोभी हमारी एकदम ड्राई हो गई है। अब इसमें हम मसाले ऐड कर देंगे। दो हमने हरी मिर्ची ली है, इनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट के डाल दिया है। थोड़ा हरा धनिया डाल दिया है। अब आधी चम्मच हमने नमक डाला है, आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। आधी चम्मच इसमें हमने धनिया डाला है, थोड़ी सी इसमें हमने लाल मिर्ची पाउडर डाला है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं, आप सिर्फ लाल मिर्च डाल सकते हैं। और देखिए आधा घंटा हो गया है और हमारा आटा भी तैयार है। अब हम इसको अच्छे से गूंद लेंगे। गूंदने से ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और जो इसके पराठे हैं बहुत अच्छे बनेंगे। और आटा हमारा सॉफ्ट हो गया है। अब थोड़ा सा आटा लेंगे। अब इसके हम लोई बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमें लोई बनानी है। अब चकले में थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे, लोई को भी सूखा आटा लगाएंगे। अब हम इस तरह से इसको बेलेंगे। एक पहले छोटी हम रोटी बनाएंगे, जितनी पूरी होती है उतना साइज़ हम लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें छोटी रोटी बनानी है। अब इसमें जो हमने गोभी का मसाला तैयार किया है उसको फिल कर देंगे। दो से तीन चम्मच इसमें हम गोभी का जो मसाला हमने तैयार किया है उसको डालेंगे। तीन चम्मच हम इसमें मिक्सचर डाल देंगे। बस तीन चम्मच काफ़ी होता है। और अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो ये इसमें अच्छे से बंद नहीं हो पाएगी और ये फिर फटने का डर रहता है, इसलिए हम इतना ही इसमें ये मसाला डालेंगे। और इसे अच्छे से हम देखिए इस तरह से रोल कर देंगे और अच्छे से बंद कर देंगे और इसे हाथों से प्रेस करेंगे। इस तरह से हमें हल्के हाथ से इसको प्रेस करना है ताकि जो मसाला है वो जो लोई के अच्छे कोने-कोने तक चला जाए। ये देखिए अब सूखा आटा डालेंगे, लोई को भी हम सूखा आटा लगाएंगे और अब हम इसको हल्के हाथ से बेलेंगे। हमें इसे हल्के हाथ से बेलना है, एकदम दबा दबा कर इसको नहीं बेलना है। हल्के हाथ से बेलेंगे तो ये अच्छे से एक गोल पराठा बन जाएगा। ये देखिए इस तरह से हमें उठाकर इसको राउंड शेप देनी है। ये देखिए हमारा एक पराठा बनके तैयार है। ये देखिए ये हमारा gobikaparatha एकदम रेडी है। ऐसे ही दूसरा पराठा रेडी कर लेंगे। एक लोई बनाएंगे, सूखा आटा लगाएंगे, एक छोटी रोटी बनाएंगे। अब इसमें हम गोभी का मसाला फिल करेंगे। ये देखिए तीन चम्मच हमने गोभी का मसाला फिल कर दिया है। अब इसको इस तरह से हमें रोल करना है और अब हम इसको बंद कर देंगे। फिर से सूखा आटा लगाएँगे। अब हल्के हाथ से हम इसको बेलेंगे। और ये हमारा दूसरा पराठा भी बनके रेडी है। अब एक तवा लेंगे, तवे को थोड़ा गर्म होने देंगे, फिर हम ये इसमें डाल देंगे। एक मिनट के बाद हम इसको पलट देंगे। देखिए ये ब्लैक डॉट्स आ जाएँ, इसकी एक साइड ये अच्छे से पक गया है। ऐसे ही दूसरी साइड भी हमें ब्लैक डॉट्स लाने हैं और दूसरी साइड भी ब्लैक डॉट्स आ गए हैं। अभी इसमें हमें ऑयल लगाना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसको कुक करेंगे। ये देखिए इस तरह से हम ऑयल लगाएँगे और फिर हम इसको पलट देंगे। पलटने के बाद दूसरी साइड ऑयल लगाएँगे और जब तक पराठे का डार्क ब्राउन कलर ना आ जाए हम इसको ऐसे ही पलटते रहेंगे और हल्के हल्के हाथ से इसको प्रेस करेंगे। ये देखिए हमारा पराठा एकदम फूल गया है और ना ही ये टूटा है और ना ही कहीं से ही फटा है और बहुत आसानी से ये बनके तैयार हो गया है। ये देखिए एक साइड से ये डार्क ब्राउन हो गया है और ऐसे ही हम चारों तरफ से इसको प्रेस करेंगे ताकि पराठा चारों तरफ से अच्छे से कुक हो जाए और कोई कच्चा ना रहे। ये देखिए किनारों से स्पेशली हमें इसको अच्छे से प्रेस करना है ताकि जो किनारे हैं अच्छे से कुक हो। अब हम पराठे को फिर से पलट देंगे और दूसरी साइड से भी देखिए इसका डार्क कलर आ गया है। हमारा पराठा बनके एकदम रेडी है। अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा एक पराठा बनके तैयार है। अब ऐसे ही हम दूसरा पराठा तैयार कर लेंगे। इसको भी तवे पर डालेंगे। एक डेढ़ मिनट के बाद हम इसको पलट देंगे। जब ब्लैक डॉट्स आ जाएं दोनों साइड तो हम इसमें ऑयल लगा देंगे। ये देखिए ब्लैक डॉट्स आ गए हैं। अब इसमें हम ऑयल लगा देंगे। अब इसको भी पलट देंगे और दूसरी साइड से भी ऑयल लगा देंगे।
और ये देखिए हमारा पराठा फूल गया है।
और इसे अच्छे से प्रेस करेंगे और हमारा पराठा बनके रेडी है। अब इसको भी हम उतार लेंगे। ऐसे में अपने सारे पराठे बना लेंगे। अब हम प्लेटिंग कर लेंगे। मैंने पराठे को दही के साथ सर्व किया है। दही है और अचार है। आप चाहे तो इसको चाय के साथ खा सकते हैं। अगर gobi ke parathe की ये ट्रिक आपको अच्छी लगी है तो इस चैनल को आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।